नमस्कार गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Studylift में। और आज से हम आपको शुरू कराने वाले हैं SSC GD के प्रीवियस ईयर के मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज के वीडियो में हमने पहला क्वेश्चन से यहाँ से लिया है। देखिए आप, यदि x अनुपात y बराबर सिक्स अनुपात फाइव सिक्स अनुपात फाइव है तथा z अनुपात y बराबर नौ अनुपात पच्चीस है, तो x अनुपात z का अनुपात ज्ञात करना है आपको। करना क्या है, देखिए x अनुपात y बराबर हमें दे रखा है छः अनुपात पाँच। तो गाइज इसे हम लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा इसे लिख सकते हैं x बटे y बराबर छः बटे पाँच। और दूसरा हमें दिया है z अनुपात y। तो देखिएगा हमें यहाँ पर करना क्या है, z अनुपात y को y अनुपात z में कर लेना है, यानी कि इनके जो रेशियो है उसे पलट लेना है। तो इससे हम लिख लेंगे पच्चीस अनुपात नौ। देखिए यहाँ पर हमने y z अनुपात y था तो y अनुपात z लिख दिया, नौ अनुपात पच्चीस था पच्चीस अनुपात नौ लिख दिया। अब देखिएगा गाइस इसे हम लिख सकते हैं y बटे z बराबर पच्चीस बटे नौ। तो देखिए गाइज हमें रेशियो किसका निकालना है, x और z का रेशियो निकालना है, इसीलिए हमने इसे पलट लिया। अब देखिएगा x बटे y और गुणा लिख देंगे y बटे z बराबर छः बटे पाँच गुणा पच्चीस बटे नौ। अब देखिएगा गाइज यहाँ पर y से y cancel हो जाएगा, पच्चम पच्चीस पाँच कट जाएगा और तीन से ये कट जाएगा, तीन दूनी छः तीन तीन नौ। तो देखिएगा गाइज पाँच दूनी दस और बट्टे कितना हो जाएगा तीन, और यहाँ पर हमारा बच्चा है x बट्टे z। तो इससे हम लिख सकते हैं x अनुपात z बराबर दस अनुपात तीन, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर यही होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतीस उनतालीस इकतालीस छियालीस सत्ताईस तथा x का औसत अड़तीस है, तो x का मान ज्ञात करना है यहाँ पर आपको। तो गाइस देखिएगा हमें औसत निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, जितनी भी संख्याएं होती हैं उन सबको हम ऐड कर लेते हैं और उनकी संख्या से हम डिवाइड कर देते हैं, हमें औसत मिल जाता है। तो देखिएगा गाइज अगर हमें किसी का औसत निकालना है तो औसत बराबर होता है कुल योग कुल योग बटे कुल संख्या, जितनी की संख्या है। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं यहाँ हमें क्या दिया है, हमें औसत दे रखा है थर्टी एट यहाँ पर दिया है। यहाँ पर संख्याएं हमें दी हैं पैंतीस उनतालीस इकतालीस छियालीस सत्ताईस और दिया है हमें x और बटे ये टोटल संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे छः। अब देखिएगा गाइज क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, अड़तीस गुणा छः बराबर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा जोड़ लेंगे पाँच नौ चौदह और एक पंद्रह और पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस और सात हो गया गाइज अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ दो हासिल हो गए, दो दो चार दो छः, छः चार दस, दस तीन तेरह, तेरह और तीन कितने हो गए गाइज सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, तो एक सौ अट्ठासी प्लस एक्स, हमें एक्स की वैल्यू ज्ञात करनी है, इनकी गुणा कर लेंगे, छः अट्ठे अड़तालीस हासिल चार और छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह और चार कितने हो गए बाईस, बराबर एक सौ अट्ठासी प्लस एक्स। हमें फाइंड करनी है एक्स की वैल्यू, एक्स बराबर दो सौ अट्ठाईस माइनस एक सौ अट्ठासी, तो गाइज आठ में से आठ जाएगा जीरो बचेगा और बारह में से अट्ठारह जाएंगे तो गाइज कितना बचेगा चार बचेगा। इस तरीके से गाइज हमें इस x की वैल्यू मिल गई चालीस। तो देखिएगा यहाँ पर ऑप्शन चालीस, इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीचे दिया गया रेखा चित्र पांच लगातार वर्षों Y one, Y two, Y three, Y four तथा वाई फाइव के लिए एक देश के लिए निर्यात की तुलना में आयात का अनुपात दर्शाता है। यहाँ देखिएगा ये हमें ग्राफ दे रखा है। यदि वर्ष वाई फाइव के लिए आयात रुपये छिहत्तर हज़ार करोड़ है तो वर्ष वाई फाइव के लिए निर्यात क्या होगा। तो यहाँ पर देखिएगा हमें आयात और निर्यात, देखिए आयात और निर्यात का जो रेशियो दिया है क्वेश्चंस में उसे आप ध्यान से देखिएगा। हमें दिया है जीरो पॉइंट नाइन फाइव, तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव को अगर हम पॉइंट ख़त्म करें तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड, यानी कि आयात और निर्यात का जो रेशियो है वो पिचानवे बटे सौ का है, यानी पिचानवे अनुपात सौ का है। और यहाँ पर गाइज देखिएगा वो साफ कह रहा है क्वेश्चन में आयात रुपए छिहत्तर हज़ार करोड़ है, यानी कि आपका आयात जो है वो ऊपर है। यहाँ पर आप क्वेश्चंस को देख सकते हैं, पिचानवे की वैल्यू हमारी कितनी है छिहत्तर हज़ार करोड़ है। एक की वैल्यू गाइज कितनी होगी छिहत्तर हज़ार बटे पिचानवे। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, देखिए हमें वैल्यू निकालनी है निर्यात की। हमसे क्वेश्चंस में निर्यात की बात कर रहे हैं तो निर्यात की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, तो हंड्रेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी गाइस छिहत्तर हज़ार गुणा हंड्रेड अपॉन नाइन्टी फाइव। यहाँ पर काट लीजिए, देखिए उन्नीस पंजे पिचानवे और उन्नीस चौक छिहत्तर, यहाँ हो गया चार हज़ार, एक जीरो यहाँ भी है ध्यान रखिएगा ये वाला, और पाँच दूनी दस, ये हो गया बीस, तो बीस की गुणा चार हज़ार से करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा गाइज अस्सी हज़ार रुपये।
करोड़, अस्सी हज़ार करोड़, सॉरी करोड़ में आंसर दिया है इसलिए हमें और करोड़ में ही लिखना है, तो अस्सी हज़ार करोड़। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा option C. Guys next question है हमारा, देखिए पीयूष आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ रहा है तथा वह प्रत्येक तीसरे किलोमीटर के अंत में आराम के लिए पाँच मिनट रुकता है। छप्पन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए पीयूष कितना समय लेगा? तो देखिएगा पीयूष जो है वो आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ रहा है, मतलब एक घंटे में पीयूष आठ किलोमीटर चलता है या दौड़ रहा है। वह प्रत्येक तीसरे किलोमीटर के अंत में आराम के लिए पाँच मिनट रुकता है। एक कुल दूरी छप्पन किलोमीटर की दूरी तय करनी है। तो देखिएगा अगर पीयूष सीधा सीधा दौड़े तो यहाँ पर छप्पन किलोमीटर दौड़ने के लिए उसे छप्पन किलोमीटर को दौड़ने के लिए उसे एक घंटे में दौड़ता है आठ किलोमीटर, तो छप्पन बटे आठ हो जाएगा बराबर सात घंटे। यानी कि पीयूष को छप्पन किलोमीटर की दूरी आठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तय करने के लिए सात घंटे का समय चाहिए। लेकिन होता क्या है, वह प्रत्येक तीसरे किलोमीटर के अंत में आराम के लिए पाँच मिनट रुकता है, यानी कि छप्पन किलोमीटर की दूरी में वह हर तीन किलोमीटर के बाद यानी कि छप्पन बटे तीन किलोमीटर के बाद रुकता है। तो देखिएगा इससे अगर हम छप्पन को भाग करेंगे तो यहाँ पर ऐसे करके कर लीजिए, आपके आराम से समझ में आ जाएगा। तीन एकम तीन, यहाँ दो बचा और यहाँ हो गया छब्बीस, तो तीन अट्ठे चौबीस, यहाँ पर दो बचे, तो ये जो वैल्यू आएगी इसको सॉल्व करने के बाद वो आएगी हमारी दो सही, वो सॉरी अट्ठारह सही दो बटे तीन। तो यहाँ पर अट्ठारह बार वो रुका, छप्पन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए उसे अट्ठारह बार रुकना पड़ा। जब अट्ठारह बार रुकना पड़ा तो हर अट्ठारह एक तीन किलोमीटर के बाद वह पाँच किलोमीटर रुका है, तो अट्ठारह पाँच मिनट गुणा अट्ठारह बराबर अट्ठारह पंजे नब्बे। तो गाइज उसे नब्बे मिनट जो है एक्स्ट्रा टाइम लगा, सात घंटे ये लगे, सात प्लस नब्बे मिनट। तो गाइज ये टाइम कितना हो गया, नब्बे मिनट का बनता है डेढ़ घंटा, और सात और एक आठ, तो आठ घंटे तीस मिनट का समय उसे लगेगा। आप ध्यान से देखिएगा, वह कह रहा है पीयूष आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ रहा है तथा वह प्रत्येक तीसरे किलोमीटर के अंत में आराम के लिए पाँच मिनट रुकता है। छप्पन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए पीयूष कितना समय लेगा? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, छप्पन किलोमीटर की दूरी अगर वह लगातार आठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ता तो उसे सात घंटे लगते, लेकिन प्रत्येक तीन किलोमीटर के बाद वह पाँच मिनट का आराम करता है। तो छप्पन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए अगर तीन किलोमीटर के बाद वह पाँच मिनट रुकता है तो उसने स्टॉप जो लिया, आराम किया है, वो अट्ठारह बार किया। तो अट्ठारह बार किया, एक बार में पाँच मिनट, तो अट्ठारह बार में कितना, नब्बे मिनट। तो गाइस इस तरीके से उसे सात घंटे के अलावा नब्बे मिनट आराम में लग गए। तो नब्बे मिनट का बनता है आपका डेढ़ घंटा, तो सात घंटे प्लस डेढ़ घंटा बराबर आठ घंटे तीस मिनट। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, आठ घंटा तीस मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रवि, मनीष तथा नवीन अकेले एक कार्य को क्रमशः तीस दिन, पंद्रह दिन, दस दिन में पूरा कर सकते हैं। वे मिलकर कार्य आरंभ करते हैं, परंतु रवि कार्य शुरू होने के दो दिन बाद कार्य को छोड़ देता है। तो हम देखेंगे कि अगर इन तीनों की कार्य क्षमता निकाली जाए, तीनों मिलकर कितने दिन में काम कर लेते, एक बटे तीस प्लस एक बटे पंद्रह प्लस ये कितना हो जाएगा, एक बटे दस। लेकिन कितने दिन काम कर रहे हैं, दो दिन। तो इनकी कार्य क्षमता हो जाएगी, देखिए दो गुणा इसका LCM ले लेंगे, कितना आएगा तीस, और तीस एक कम तीस, एक पंद्रह दूनी तीस, दो आ जाएगा, दस तीन तीस। तो देखिए तीन दो पाँच और एक छः, तो गाइज ये हो गया दो गुणा छः बटे तीस, छः पंजे तीस। गाइज तो इनका काम कितना आ गया, दो बटे पाँच, यानी कि तीनों ने मिलकर जो दो दिन तक काम किया है वो कितना आया, दो बटे पाँच। अब देखते हैं शेष काम किस किस ने किया है, मनीष और नवीन ने। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा मनीष और नवीन ने जो काम किया है, मनीष का काम है एक बटे पंद्रह, तो देखिएगा एक बटे पंद्रह प्लस नवीन का काम कितना है एक बटे दस, और इन दोनों तीनों ने इन दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया है, तीन दिन। तो गाइज इसे हम गुणा कर देंगे तीन से, यहाँ देखिएगा यहाँ इनका लासा आ जाएगा, देखिए तीस तो पंद्रह दूनी तीस, दो एकम दो और दस तिया तीस, तो तीन दो पाँच, तीन गुणा पाँच बटे तीस, तो गाइज यहाँ पर हो गया तीन ढाई तीस और पाँच एकम पाँच दूनी दस, यानी कि इन दोनों ने मिलकर जो कार्य किया वो कितना आया एक बटे दो, और इन तीनों ने मिलकर जो काम किया था वो आया दो बटे पाँच। तो कुल कार्य कितना हो गया यहाँ पर गाइज, कुल कार्य हो गया आपका दो बटे पाँच प्लस एक बटे दो बराबर, देखिए लासा लेंगे दस हो जाएगा। अब देखिएगा पाँच दूनी दस, दो दूनी चार हो गया, दो पंजे दस, पाँच एकम पाँच हो गया, तो ये गाइज आ गया हमारा नौ बटे दस। तो गाइज कुल कार्य जो हुआ है अब तक जो दो लोग छोड़कर गए हैं उन्होंने काम किया है नौ बटे दस को, और काम कितना था हमारा एक, तो शेष कार्य कितना बचेगा यहाँ पर देखिएगा, शेष कार्य बराबर हो गया एक माइनस नौ बटे दस बराबर दस, दस एक कम दस में से नौ गया एक बटे दस। शेष कार्य जो बचा है गाइज वो बचा है हमारा एक बटे दस। अब देखिए काम किसे करना है, नवीन को करना है। तो यहाँ पर देखिएगा नवीन का, नवीन का कार्य देखिए कितना हो जाएगा, काम जो है वो कितना है एक बटे दस, और नवीन की कार्य क्षमता कितनी है देखिएगा, दस दिन में काम कर सकता है, तो एक दिन का काम कितना हुआ एक बटे दस, यानी एक बटे दस, इसे पलट देंगे दस बटे एक, तो दस से दस कैंसिल, बराबर एक दिन। तो गाइस जिस तरीके से जो आंसर आएगा, नवीन का काम जो है, नवीन उस काम को कितने दिन में कर देगा, एक दिन में कर देगा।
यहाँ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा नीचे दिया गया आंकड़ा उन व्यक्तियों की संख्या दर्शाता है जिन्होंने एक निश्चित राशि की बचत की है। ये देखिएगा, ये हमें आंकड़ा दिया है, तो यहाँ पर वो पूछ रहा है क्वेश्चन में कि तो माध्यक की गणना कीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा बचत रुपए में दी है, व्यक्तियों की संख्या दी है, इधर ये रुपए दिए हैं। तो गाइस जब भी हमको इस टाइप का क्वेश्चन मिलेगा तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें इनकी निकालनी पड़ेगी संचयी बारंबारता। तो देखिएगा गाइज हम संचयी बारंबारता यहीं निकाल ले रहे हैं, यहाँ आपको निकालनी पड़ेगी संचयी बारंबारता। ये देखिएगा संचयी बारंबारता यहाँ निकालनी है, तो हम यहीं पर निकाल ले रहे हैं। देखिएगा इसकी एक और एक और तीन कितना हो गया गाइज, चार, और चार और चार हो जाएगा आठ। देखिएगा यहाँ पर जो जोड़ आता है उसमें ये वाली संख्या जोड़ के यहाँ पर लिखते हैं, ये होती है संचयी बारंबारता। तो एक में तीन जोड़ा चार आ गया, चार में चार जोड़ेंगे आठ आ गया, आठ में दो जोड़ेंगे गाइस दस हो जाएगा, दस में एक जोड़ेंगे ग्यारह हो जाएगा, और ग्यारह में एक जोड़ेंगे बारह हो जाएगा, और बारह में दो जोड़ेंगे चौदह हो जाएगा। तो गाइस जिस तरीके से ये हमें मिल गई संचयी बारंबारता, और जब संचयी बारंबारता जो मिलती है तो हम करते क्या हैं, ये जो चौदह मिली है संचयी बारंबारता, इसे हम n मान लेते हैं, यानी कि ये n का मान मिला, इसका मतलब हमें n की वैल्यू मिली है गाइज n बराबर फोर्टीन। अब हमें करना क्या है, जब भी किसी का माध्यक निकालना होता है तो गाइज माध्यक का फार्मूला होता है माध्यक बराबर n अपॉन टू व पद, यहाँ देखिएगा n अपॉन टू व पद प्लस, अगर संख्या सम है तो n अपॉन टू प्लस वन व पद, यहाँ देखिएगा वन व पद बटे दो। तो यहाँ देखिएगा गाइज हमें n का मान कितना है, फोर्टीन है, फोर्टीन अपॉन टू व पद, और यहाँ पर दूसरा हो जाएगा हमारा फोर्टीन अपॉन टू प्लस वन व पद।
यहाँ देखिए, और बटे में हमारा आ जाएगा दो। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर दो सत्ते चौदह सातवां पद और दो सत्ते चौदह और एक आठवां पद, तो हमें चौदह सातवां पद क्या है यहाँ पर हम देखेंगे। यहाँ देखिए सात किस में आ रहा है, इसमें आएगा, तो सात के सामने कितना है, सातवां पद हमारा बीस हो गया और आठवां पद भी देखिए इसी कॉलम में आएगा, तो ये हो गया बीस, तो बीस प्लस बीस और ये बटे दो, तो यहाँ पर आ जाएगा चालीस बटे दो बराबर इसका जो आंसर आएगा गाइज वो बीस आएगा। थोड़ी जगह कम है लेकिन आप ध्यान से समझ लीजिएगा। यहाँ पर देखिए जब भी हमें किसी का माध्यक या माध्य निकालना होता है और इस टाइप की टेबल दी होती है तो हम क्या करते हैं, पहले संचयी बारंबारता निकाल लेते हैं। संचयी बारंबारता निकालने का तरीका यही है कि उसका पहला पद उसके दूसरे पद में जोड़ देते हैं तो ये एक और तीन चार हो जाएगा। फिर इस वाले पद में ये वाला, इस वाले योग में ये वाला पद जोड़ देंगे तो ये आठ हो जाएगा। आठ में दो जोड़ देंगे दस हो जाएगा, दस में एक जोड़ा ग्यारह, ग्यारह में एक जोड़ा बारह और बारह में दो जोड़ देंगे तो चौदह। इस तरीके से हमारा एन का जो मान निकलेगा वो चौदह निकला। बाद में हम फार्मूला लगा देते हैं माध्यक का, एन अपॉइंट टू बा पद, अगर सम संख्या है तो N upon two plus one बा पद। यहाँ पर देखिए चौदह बटे दो हो जाएगा, यहाँ पर चौदह बटे दो प्लस एक हो जाएगा, तो दो सत्ते चौदह सातवां पद आ जाएगा, दो सत्ते चौदह और एक आठवां पद आ जाएगा। तो सातवां पद देखिए सात संख्या भी यहीं पर आएगी और आठ संख्या भी यहीं आएगी, तो सात और आठ यानी सातवां पद भी यही होगा और आठवां पद भी यही होगा। तो बीस प्लस बीस बराबर चालीस और बटे में दो है तो दो ढाई दो दूनी चार यानी बीस। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी। अब देखते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि मनोज रुपए चार सौ छियासी में तीन सौ चौबीस टाफियाँ खरीदता है तो पचास प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे नब्बे रुपये में कितनी टाफियाँ बेचनी चाहिए। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा चार सौ छियासी रुपये में तीन सौ चौबीस टाफियाँ खरीदी गई, यानी कि चार सौ छियासी रुपये में, तो एक टॉफ़ी की कीमत कितनी है हमें सबसे पहले निकालनी पड़ेगी यहाँ पर एक टॉफ़ी की कीमत। एक टॉफ़ी की जो कीमत निकलेगी वो कैसे निकलेगी गाइज, ऐसे समझ लीजिएगा जैसे मैं कहूँ कि दस रुपए के दो पेन है तो एक पेन की कीमत, एक पेन की कीमत कितनी हो जाएगी दस बटे दो बराबर पाँच। इसी तरीके से यहाँ पर टॉफ़ी की, एक टॉफ़ी की कीमत निकालनी है तो कुल रुपए कितने हैं चार सौ छियासी और बटे कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस। तो गाइस जब हम इसे काटेंगे यहाँ पर देखिएगा नौ से काट लीजिए, नौ तिया सत्ताईस, बच्चे कितने तीन दो पाँच चौवन हो गए और नौ छक चौवन। यहाँ पर देखिएगा नौ पंजे पैंतालीस, तीन बचे नौ चौक छत्तीस, फिर कट जाएगा देखिए नौ चौक छत्तीस और नौ छक चौवन, दो से काट दीजिए, दो दूनी चार और दो तिया छः। इस तरीके से गाइज इसकी जो वैल्यू आई वो निकल कर आई आपकी तीन बटे दो, यानी कि एक टॉफ़ी की कीमत जो है वो तीन बटे दो रुपये है। यहाँ पर देख लीजिए एक टॉफ़ी की कीमत कितनी है, तीन बटे दो रुपये है। लेकिन हमें क्या करना है, तीन बटे दो रुपये की जो टॉफ़ी है उस पर पचास प्रतिशत लाभ कमाना है। जब पचास प्रतिशत लाभ निकालने के लिए देखो फिफ्टी परसेंट लाभ कमाने के लिए हमें एक टॉफ़ी कितने में बेचनी पड़ेगी, लाभ कमाने के लिए, कमाने के लिए ये देखिएगा गाइस, कमाने के लिए एक टॉफ़ी की कीमत निकालेंगे हम यहाँ पर, एक टॉफ़ी की कीमत यहाँ देखिएगा एक टॉफ़ी की कीमत निकालनी है। कैसे निकालेंगे एक टॉफ़ी की कीमत, देखिए तीन बटे दो रुपये की तो पहले ही बिक रही थी वो। अब करना क्या है, उस पर पचास प्रतिशत का लाभ करना है। तो हम क्या करते हैं, हमारा फार्मूला क्या होता है, हमारा फार्मूला होता है हंड्रेड प्लस लाभ और बटे सौ। तो यहाँ पर देखिएगा हंड्रेड प्लस लाभ यानी लाभ कितना है पचास, तो सौ रुपये की चीज़ कितने में बेचें, एक सौ पचास में, तो हमें पचास परसेंट लाभ हो जाएगा और बटे में कितना आ जाएगा गाइज सौ। तो यहाँ पर देखिएगा यहाँ पचास तिया डेढ़ सौ और पचास दूनी दो सौ, तो गाइज ये कितना हो गया तीन तिया नौ और दो दूनी चार। यानी कि अगर हम तीन बटे दो रुपये की टॉफ़ी पचास प्रतिशत लाभ के साथ बेचें तो हमें जो टॉफ़ी नौ बटे चार रुपये में बेचनी पड़ेगी। अब गाइज हमें एक टॉफ़ी की कीमत मिल गई पचास प्रतिशत लाभ के साथ तीन बटे दो रुपये वाली टॉफ़ी अगर हम नौ बटे चार रुपये में बेचेंगे तो हमें पचास प्रतिशत का लाभ मिल जाएगा। लेकिन हमसे उसने क्वेश्चन में पूछा है कि उसे रुपये नब्बे में कितनी टॉफ़ियाँ बेचनी चाहिए, तो नौ बटे चार रुपये की एक टॉफ़ी है, नब्बे रुपये की टॉफ़ी कितनी हो जाएंगी, नब्बे रुपये की टॉफ़ी हो जाएंगी नब्बे बटे नौ बटे चार। तो यहाँ देखिएगा इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो नब्बे ये वाला चार घूम कर यहाँ ऊपर आ जाएगा, गुणा में बटे चार और बटे नौ, नौ ढाई नब्बे, दस चौक चालीस। यानी कि अगर उसे टॉफ़ी पचास प्रतिशत लाभ के साथ नब्बे रुपए की टॉफ़ी बेचनी है तो उसे चालीस टॉफ़ियाँ बेचनी पड़ेंगी। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी फोर्टी। अब देखते हैं गाइज हम नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि ए बी से पच्चीस प्रतिशत कम है तो two B minus A upon A का मान क्या होगा। देखिए ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर सीधी सी बात है, ए अगर मान लिया हमने ए सौ है तो बी कितना हो गया, पिचहत्तर हो गया। तो यहाँ पर देखिएगा क्योंकि पच्चीस प्रतिशत कम है तो इसका मतलब ए बराबर हो जाएगा बी, बी कितना हो जाएगा, बी गुणा hundred minus twenty five upon कितना हो जाएगा गाइज हंड्रेड। तो यहाँ देखिएगा इसे हम लिख सकते हैं ए बराबर ए बराबर बी गुणा सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस चौक सौ, यानी कि ए की वैल्यू हमें जो मिली वो मिली तीन बटे चार बी। अब गाइज हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है two B minus A upon A की वैल्यू। तो यहाँ देखिएगा ए की वैल्यू हमें बी के पदों में मिल गई है कितनी, तीन बटे चार। तो हम क्या करेंगे, इसी में यहीं पर टू बी माइनस ए की जगह कितना रख देंगे, तीन बटे चार बी, और नीचे है ए तो नीचे भी हम कितना रख देंगे, तीन बटे चार बी। अब गाइज यहाँ क्या करना है हमें, यहाँ पर देखिएगा यहाँ से बी कॉमन ले लेंगे और दो माइनस तीन बटे चार बटे तीन बटे चार बी। अब गाइस देखिएगा इसे थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे, यहाँ बी से बी कैंसिल हो जाएगा और चार दूनी आठ, आठ में से तीन जाएंगे गाइस कितने बचेंगे, पाँच बटे चार, और बटे में बचेगा ये तीन बटे चार। जब हम इसे पलट कर सॉल्व करेंगे तो पाँच बटे चार गुणा कितना हो जाएगा, चार बटे तीन। तो देखिएगा चार से चार कैंसिल बराबर आएगा हमारा पाँच बटे तीन। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन सी पाँच बटे तीन।
अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक वर्ग तथा वृत्त का परिमाप समान है, यदि वृत्त का क्षेत्रफल चौबीस सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। तो गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पर क्या दिया है, अगर देखा जाए तो पहली चीज़ तो एक वर्ग और वृत्त का परिमाप दिया है। तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, उसकी चारों भुजाओं का जो योग होता है यानी कि फोर ए वो परिमाप होता है, और वृत्त की जो परिधि होती है वो परिमाप होती है यानी कि फोर ए बराबर टू पाई आर हमें क्वेश्चंस में दे रखा है। दूसरी चीज़ हमें क्या दी है, वृत्त का क्षेत्रफल दिया है, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है वो आपको फार्मूला याद होना चाहिए। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है गाइज पाई आर स्क्वायर. तो देखिएगा पाई आर स्क्वायर बराबर हमें दे रखा है कितना, चौबीस सौ चौंसठ वैल्यू दे रखी है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, आर स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है। तो आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा चौबीस सौ चौंसठ बटे पाई, यानी कि अगर हम इसकी वैल्यू रखें पाई की तो चौप आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा आपका चौबीस सौ चौंसठ बटे बाईस और यहाँ गुणा सात ये ऊपर चला जाएगा। देखिए गाइज यहाँ पर हम काटेंगे इसे ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह दूनी बाईस यहाँ दो बचे छब्बीस हो गए, ग्यारह दूनी बाईस यहाँ चार बचे ग्यारह चौक चवालीस, दो से काटेंगे दो एकम दो एकम दो दूनी चार। तो गाइज आर स्क्वायर बराबर हमें जो मिला वो मिला एक सौ बारह गुणा
सात। तो यहाँ पर देखिएगा 112 के अगर हम फैक्टर कर लें, 112 के फैक्टर कर लें, दो पंजे दस, दो छंग बारह, दो दूनी चार और दो अट्ठे सोलह और दो से फिर काट देंगे, दो एक कम दो, दो चौक आठ और दो सत्ते चौदह। तो देखिएगा यहाँ पर दो का एक पेयर बन रहा है, दो का एक पेयर बन रहा है और सात इसमें बचा। तो देखिएगा दो दूनी चार यानी कि चार बाहर आ जाएगा और गुणा सात। तो यहाँ पर guys R square is equal to हमें कितने, बहुत सॉरी are की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, चार गुणा सात, तो आर बराबर कितना हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस। तो यहाँ पर आर की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, ट्वेंटी एट मिल गई गाइज। तो यहाँ पर देखिएगा अब हमें आर की वैल्यू मिल चुकी है। अब हम यह क्या करेंगे, यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें दे रखा है four A is equal to two pi R. तो देखिएगा टू इंटू पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात और आर की वैल्यू है हमारी ट्वेंटी एट, तो सात चौक अट्ठाईस और यहाँ पर फोर ए, ए बराबर हो जाएगा दो गुणा बाईस गुणा चार और बटे में ये वाला चार, चार से चार कैंसिल, तो ए बराबर बाईस दूनी चवालीस। यानी कि गाइज हमें जो वैल्यू मिल गई वो ए की वैल्यू मिल गई चवालीस सेंटीमीटर। लेकिन हमें क्या कहा है, हमसे पूछा गया है सीधा सीधा वर्ग का क्षेत्रफल। तो गाइज वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है। वर्ग का क्षेत्रफल जो होता है वो भुजा स्क्वायर होता है, यानी कि ए स्क्वायर होता है। तो चवालीस गुणा चवालीस हो जाएगा, यहाँ पर इनकी इनकी गुणा कर देंगे। तो देखिएगा चवालीस की गुणा चवालीस से करेंगे, यहाँ पर कर लीजिए चवालीस गुणा चवालीस, चार चौक सोलह के छः हासिल एक, चार चौक सोलह, सोलह और एक सत्रह, यहाँ पर भी नीचे भी एक सौ छिहत्तर आ जाएगा गाइज, एक सौ छिहत्तर आ जाएगा। यहाँ पर जोड़ देंगे छः बारह और एक तेरह हो जाएगा, हासिल एक, सात और एक आठ और एक नौ, उन्नीस सौ छत्तीस। तो गाइज इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा आपका कितना आएगा, 1936 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा 1936 सेंटीमीटर स्क्वायर कौन से में है, ऑप्शन बी में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। अब हम गाइज देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनीत 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपने दफ्तर जाता है तथा 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपने घर वापस आता है। ठीक है, उसके बाद कह रहा है पूरी यात्रा के लिए पुनीत की औसत गति क्या होगी। तो गाइज यहाँ पर देखने वाली बात यह है, जब भी चाल असमान हो और दूरी समान हो और देखिए यहाँ पर घर से दफ्तर की दूरी और दफ्तर से घर की दूरी कैसी हो गई गाइज, समान हो गई। तो यहाँ पर जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा और आपसे औसत गति पूछी जाए तो आप डायरेक्टली बिना झिझक औसत गति बराबर निकाल सकते हैं two x y upon x plus y, यानी कि पहली चाल गुणा दूसरी चाल और बटे में आ जाएगा पहली चाल प्लस दूसरी चाल। तो यहाँ पर देखिएगा two into sixty into ninety upon में हो जाएगा सिक्सटी प्लस नाइन्टी। तो गाइस इसे सॉल्व कर लेंगे हम। यहाँ पर देखिएगा यहाँ थोड़ा मैथमेटिकल्स प्रॉब्लम है, ठीक है, लगातार बराबर के निशान नहीं लगाते हैं, लेकिन आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर जगह कम है। तो गुणा साठ गुणा नब्बे और बटे हो जाएगा आपका डेढ़ सौ। तो यहाँ पर देखिएगा जीरो से जीरो कर गया और पंद्रह चौक साठ, दो चौक आठ और आठ नेम बहत्तर। तो गाइज ये क्या आया, यहाँ पर आया बहत्तर। आप देखिएगा बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आया है, यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा आया है, ये ध्यान रखना है। लेकिन हमें करना क्या है, हमें जो ऑप्शन दिए हैं वो ध्यान रखना है। बहत्तर मीटर प्रति सेकंड दिया है देखिए, लेकिन हमारा जो आंसर आया है वो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आया है। अब हमें मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए बहत्तर गुणा पाँच बटे अट्ठारह करना पड़ेगा। ठीक है गाइस, कितना करना पड़ेगा, पाँच बटे अट्ठारह करना पड़ेगा। तो अट्ठारह चौक कितना होता है, बहत्तर, चार पंजे बीस, यानी कि बीस मीटर प्रति सेकंड इस क्वेश्चंस का आंसर आएगा। कभी भी भूल कर भी आप बहत्तर मीटर प्रति सेकंड पर, यहाँ पर बहत्तर आने के बाद बहत्तर मीटर प्रति सेकंड पर निशान मत लगा दीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बीस मीटर प्रति।
एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है, यदि इसके आधार का व्यास 3.5 सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन क्या होगा। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर हम देखें तो यहाँ पर ये देखिए, ये एक बेलन है इस तरीके से, ये हमारा एक बेलन हो गया, इसकी ये ऊंचाई होती है और इसका जो व्यास होता है वो ये होता है, यानी टू आर बराबर। व्यास को टू आर से रिप्रेजेंट करते हैं और ऊंचाई को एच से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई हमें दे रखी है, यहाँ पर आप देखिएगा 16 सेंटीमीटर और इसके आधार का व्यास जो है वो 3.5 सेंटीमीटर दिया है, यानी कि टू आर बराबर थ्री पॉइंट फाइव दिया है। हमें आर की वैल्यू निकालनी है तो are is equal to हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव
अपॉन टू। तो गाइज ये हमें three point five upon two centimetre जो है वो त्रिज्या मिल गई। इस बेलन की हमें क्या मिल गई, त्रिज्या मिल गई। अब हमें निकालना क्या है, बेलन का आयतन निकालना है यानी वॉल्यूम निकालना है। तो बेलन का जो वॉल्यूम होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो गाइज पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, आर की वैल्यू हमारे पास है three point five upon two, तो three point five upon two into three point five upon two और इंटू क्या हो जाएगा एच। तो एच कितना है हमारा सोलह। तो देखिए दो दूनी चार और चार चौक सोलह, तो यहाँ चार आ जाएगा और ये दोनों कट जाएंगे। यहाँ पर देखिएगा सात पंजे पैंतीस, तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। और अगर हम जीरो पॉइंट फाइव और फोर की गुणा करेंगे तो चार पंजे बीस और बीस का हो जाएगा दो, तो बाईस दूनी चवालीस और चवालीस, या फिर आप ऐसे कर सकते हैं पैंतीस दूनी सत्तर हो जाएगा। देखिए बाईस हो गया और ये पाँच चौक बीस, दो आ गया, दो की गुणा हम पैंतीस से करेंगे तो पैंतीस दूनी सत्तर, यानी सत्तर को हम लिख सकते हैं सेवन पॉइंट जीरो। तो सात दूनी चौदह के चार हासिल एक, सात दूनी चौदह, चौदह और एक पंद्रह। तो गाइज ये जो हो गया वो एक सौ चौवन सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, क्योंकि आयतन का जो मात्रक होता है वो <clears throat> घन क्यूब होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा गाइज वो एक सौ चौवन सेंटीमीटर क्यूब आएगा। तो इसका ऑप्शन बी कितना है, एक सौ चौवन सेंटीमीटर क्यूब है। तो इस क्वेश्चन का यही सही आंसर होगा। चलिए गाइज अब हम देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रुपये दस हज़ार छः सौ चालीस की एक राशि पाँच प्रतिशत की साधारण ब्याज दर से एक्स वर्षों में तीन हज़ार सात सौ चौबीस रुपये ब्याज अर्जित करती है। तो आपको एक्स का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिएगा हमारा क्वेश्चन जो होता है ब्याज बराबर होता है, देखिए ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। तो यहाँ पर देखिएगा तो ब्याज कितना है आपका, देखिए एक्स वर्षों में जो ब्याज हो जाता है वो तीन हज़ार सात सौ चौबीस रुपये हो जाता है। तो तीन हज़ार सात सौ चौबीस रुपये। मूलधन आपको दिया है दस हज़ार छः सौ चालीस रुपये, दर आपको दी है पाँच प्रतिशत और समय आपको निकालना है एक्स बटे हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस देखिएगा इस जीरो से जीरो को काट दीजिए, पाँच एकम पाँच दूनी दस और दो पंजे दस, दो तीन छः और दो दूनी चार। तो गाइस इस तरीके से ये जो मान आया तीन हज़ार सात सौ चौबीस is equal to पाँच सौ बत्तीस गुणे एक्स हो गया। हमें एक्स का मान निकालना है तो एक्स बराबर तीन हज़ार सात सौ चौबीस बटे पाँच सौ बत्तीस। तो यहाँ पर गाइस देखिएगा इसे काटेंगे कैसे, सबसे पहले आप इसे चाहें तो दो से काट लें या चार से काट लें। देखिए चार से काट लेते हैं, चार एकम चार, चार तिया बारह और चार तिया बारह, यहाँ पर हो जाएगा चार नेम छत्तीस, एक बचा बारह हो गए, चार तिया बारह और चार एकम चार। अब आप चाहें तो सात से काट लीजिए, देखिए सात एकम सात और सात नेम तिरसठ, ऐसे यहाँ पर काटेंगे सात एकम सात, दो बचे सात तिया इक्कीस हो जाएगा, फिर दो बचे और सात तिया इक्कीस। और देखिए अब उन्नीस से काटेंगे, उन्नीस सत्ते कितना होता है एक सौ तैंतीस। तो गाइज एक्स की जो वैल्यू मिली वो मिली सात। इस तरीके से हमारा जो एक्स का मान आया वो कितना आया सात। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए सात वर्ष। अब देखते हैं guys next question. Next question है हमारा, ए अकेले एक कुर्सी 40 दिन में बना सकता है तथा बी अकेले उसी कुर्सी को 24 दिन में बना सकता है। यदि ए तथा बी बारी बारी से एक एक दिन कार्य करते हैं तथा ए पहले दिन कार्य करता है तो कुर्सी कितने दिन में बन जाएगी। तो गाइस देखिएगा यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ ये है, ए कुर्सी को अकेले 40 दिन में बनाता है, यानी ए की जो कार्य क्षमता है वो एक बटे चालीस हो गई। बी जो कुर्सी बनाता है वो 24 दिन में बनाता है, तो बी की जो कार्य क्षमता हो गई वो एक बटे चौबीस हो गई। अगर ये दोनों मिलकर एक साथ काम करते तो कितना काम करते, कुल काम करते एक बटे चालीस प्लस एक बटे चौबीस। तो यहाँ पर गाइज हम देखेंगे कि 24 और 40 का हमें LCM लेना है। देखिए 40 और 24 का LCM लेना है, छोटी संख्या से काट लीजिए, दो दूनी चार, दो एक कम दो दूनी चार और दो ढाई बीस और दो छः बारह, दो पंजे दस और दो तिया छः। अब किसी से नहीं कटेगा, देखिए दो दूनी चार दूनी आठ, आठ पंजे चालीस और चालीस तिया एक सौ बीस। तो गाइज इसका जो लासा आएगा वो कितना आएगा एक सौ बीस। तो यहाँ पर हम एक सौ बीस लिख लेंगे। एक सौ बीस के बाद क्या करते हैं, देखिए चालीस से एक सौ बीस को डिवाइड कर देते हैं, चार तिया बारह, तो गाइज कितना आ गया तीन, तो तीन को हम यहाँ लिख देंगे और चौबीस से डिवाइड करेंगे तो देखिएगा चौबीस से जब एक सौ बीस को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, देखिए दो तीन दूनी छः दूनी बारह दूनी चौबीस, कितना आ जाएगा पाँच आ जाएगा। देखिए पाँच, तो तीन और पाँच कितना आया आठ, तो गाइज आठ बटे एक सौ बीस आ गया। आठ से काट दीजिए कितना हो जाएगा आठ एक कम आठ, और देखिए आठ पंजे चालीस, तो कितना आया गाइज एक बटे पंद्रह आया यहाँ पर। तो गाइज देखिएगा अगर वो दोनों मिलकर इस कार्य को करते तो कितने दिन में करते, एक बटे पंद्रह दिन में। लेकिन चूंकि बारी बारी से किया है तो क्या करेंगे हम, पहले एक दिन काम किया फिर दूसरे ने किया है, तो एक बटे पंद्रह को हम क्या करेंगे यहाँ पर एक बटे पंद्रह और दो से गुणा कर देंगे, क्योंकि काम जो है वो एक एक दिन किया है। तो पंद्रह दूनी तीस, एक बटे तीस हो जाएगा। एक बटे तीस को पलट कर हम क्या कर देंगे, दिन में कन्वर्ट कर देंगे, तो कितने दिन हो जाएंगे तीस दिन हो जाएंगे, क्योंकि जब दिन में निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, इसे बदल देते हैं। गाइज इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा, ऑप्शन सी तीस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, छह संख्याओं N one, N two, N three, N four, N five तथा एन सिक्स का औसत ए है, प्रत्येक संख्या से पाँच घटाया जाता है, नया औसत क्या है। तो याद रखिएगा, जब भी कोई समान संख्याएं अलग-अलग हों और उनमें से समान संख्या में घटाया जाए या जोड़ा जाए तो उनका जो नया औसत होता है उसमें भी अगर घटाया गया है तो उतना ही घटा देते हैं और अगर उतना जोड़ा गया है तो उतना ही जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा पुराना जो औसत है वो कितना है, ए है, और सभी संख्याओं में से देखिए यहाँ पर ध्यान देना है, प्रत्येक संख्या से पाँच घटाया जाता है, तो इसका मतलब जो नया औसत होगा वो कितना होगा, नए औसत में से हम पाँच घटा देंगे तो कितना इसका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गाइज, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option C A minus five. Guys अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वस्तु का क्रय मूल्य उस वस्तु के विक्रय मूल्य से तीस प्रतिशत कम है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो यहाँ पर देखिएगा क्रय मूल्य जो है उस वस्तु के विक्रय मूल्य से तीस प्रतिशत कम है, इसका मतलब ज़्यादा कौन है, विक्रय मूल्य है। तो हम मान लेते हैं हमारा विक्रय मूल्य कितना है, विक्रय मूल्य अगर हमारा x है तो क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य देखिएगा कितना है, तीस प्रतिशत कम है, इसका मतलब x गुणा हंड्रेड माइनस तीस बटे कितना हो जाएगा सौ, यानी कि यहाँ पर देखिए x गुणा सत्तर बटे सौ हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी गाइस सात एक्स बटे कितना हो जाएगा दस। वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो गया, सात एक्स बटे दस हो गया। अब हमें निकालना है क्या, हमें तो लाभ प्रतिशत पूछ रहा है, तो यहाँ पर लाभ कितना हो गया, देखिए लाभ कितना हो जाएगा, वस्तु कितने की थी एक्स की, जबकि क्रय मूल्य हमने एक्स की बेची है और क्रय मूल्य कितना है सेवन एक्स अपॉन टेन है। तो देखिए दस एक्स और ये हो जाएगा दस एक्स माइनस सात एक्स बटे दस बराबर कितना हो जाएगा तीन एक्स बटे दस हो जाएगा। गाइज हमें क्या निकालना है, लाभ प्रतिशत निकालना है, तो लाभ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा तीन एक्स बटे दस गुणा सौ बटे सात एक्स बटे दस। तो देखिए दस से दस कट जाएगा और इस एक्स से एक्स कट जाएगा, तो तीन गुणा सौ बराबर कितना हो जाएगा तीन सौ बटे सात। इससे सॉल्व करेंगे, देखिए सात चौक अट्ठाईस, दो बचे बीस हो गए, सात दूनी चौदह हो गया, छः बचे सात अट्ठे छप्पन हो गया और दो बचे तो सात दूनी चौदह, देखिएगा सात छः बयालीस, ठीक है। तो ये forty two point eight six percent हमारा कितना हो गया, ये आंसर आ जाएगा। अब देखिएगा इसी क्वेश्चन को हम एक तरीके से और कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने कोई वस्तु कितने रुपए में खरीदी, सौ रुपये, विक्रय मूल्य है सौ रुपये, तो हमने वो वस्तु सौ रुपये में बेची।
ठीक है, अब क्रय मूल्य कितना है, तीस प्रतिशत कम है, इसका मतलब हमने कितने में खरीदी थी वो वस्तु, सत्तर रुपये में। यहाँ पर लाभ कितना हो गया देखिए गाइज, तीस रुपये। तो हमें क्या निकालना है, परसेंटेज निकालना है लाभ का, तो तीस बटे सत्तर और गुणा कितना हो जाएगा गाइस, सौ। तो जीरो से जीरो कट जाएगा। यहाँ पर देखिए फिर तीन सौ बटे सात आ गया, यहाँ पर डिवाइड करेंगे, सात चौक अट्ठाईस, दो बचे बीस हो गया, सात दूनी चौदह हो गया, छः बचे सात अट्ठे छप्पन हो गया, चार बचे और चालीस हो जाएगा देखिए पॉइंट के बाद, तो सात छंग बयालीस, लगभग लगभग forty two point eight six percent इस क्वेश्चन का आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन डी में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, option D. Next question, next next question है, दो संख्याओं का लासा तथा मासा क्रमशः साठ तथा चार है, यानी कि LCM दिया है हमें क्वेश्चन का साठ और HCF दिया है गाइज चार, जबकि उनका योग, दो संख्याएं जो हैं उनका योग हमें थर्टी टू दिया है, यानी कि एक संख्या x मान लेते हैं, दूसरी संख्या y मान लेते हैं, तो x plus y is equal to thirty two दिया है। तो इन दो संख्याओं का अंतर क्या होगा, हमें यहाँ पर इन संख्याओं का जो निकालना है वो x माइनस वाई की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं हमें किसकी वैल्यू चाहिए, हमें चाहिए x माइनस वाई की वैल्यू। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करेंगे, x माइनस वाई का होल स्क्वायर is equal to होता है x प्लस वाई का whole square minus four x y. तो यहाँ पर देखिएगा एक चीज़ और है, आप अगर आपने पढ़ा है LCM और HCF तो एक फार्मूला होता है दोनों संख्याओं का गुणनफल यानी x into y is equal to होता है LCM into HCF। पढ़ा है? अगर नहीं पढ़ा है तो ध्यान रखिएगा, फार्मूला होता है x into y is equal to L C M into H C F. L C M हमारा कितना दिया है, साठ दिया है, और HCF कितना दिया है, चार दिया है। तो छः चौक चौबीस यानी कि दो सौ चालीस, दोनों संख्याओं का जो गुणनफल आएगा वो आएगा हमारा दो सौ चालीस। अब यहाँ पर देखिएगा हमने यहाँ पर फार्मूला लगाया है कि हमें, क्योंकि हमें वैल्यू किसकी चाहिए, एक्स माइनस वाई की चाहिए, तो हम फार्मूला लगाएंगे माइनस वाला, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर इज इक्वल टू होता है एक्स प्लस वाई का whole square minus four x y. तो देखिएगा गाइज एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में ही दी है थर्टी टू, तो थर्टी टू का होल स्क्वायर माइनस फोर, और हमें एक्स वाई की जो वैल्यू दी है वो कितनी दी है गाइज, दो सौ चालीस दी है। तो यहाँ पर देखिएगा थर्टी टू का जो होल स्क्वायर आएगा वो होता है एक हज़ार चौबीस, और यहाँ पर गुणा कर लेंगे देखिए चार चौक सोलह के छः हासिल एक, चार दूनी आठ और एक नौ, तो ये हो गया नौ सौ साठ। तो देखिएगा यहाँ से एक हज़ार चौबीस में से नौ सौ साठ घटा देंगे तो कितना आएगा, चालीस और चौबीस कितना हो गया चौंसठ, यानी कि हमें जो वैल्यू मिल गई एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हमें मिला कितना सिक्सटी फोर। अगर हम यहाँ पर कर दें ये आठ का वर्ग हो जाएगा और ये एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। होल स्क्वायर से होल स्क्वायर गायब हो जाएगा तो x minus y is equal to कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। हमसे x minus Y की वैल्यू ही फाइंड करवा रहा है, तो गाइज x minus Y का मान जो आया वो आठ आया। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा देखिए गाइज ऑप्शन डी। क्वेश्चन है हमारा देखिए चार भाग दो प्लस दो माइनस एक बटे दो गुणा एक बटे चार और आठ माइनस तीन भाग एक बटे चार प्लस छः है, जहाँ पर कि हमें Bodmas का यूज करना है। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा Bodmas का यूज करते हुए सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले Bodmas के अनुसार ना ब्रैकेट है ना ऑफ है, यहाँ पर डिवीजन है, तो हम सबसे पहले चार का भाग दो से करेंगे। देखिए पहले इस पोर्शन को सॉल्व करेंगे तो दो दूनी चार, तो यहाँ पर गाइज हमें मिल जाएगा कितना दो प्लस दो ऐसे ही आ जाएगा माइनस, अब यहाँ पर देखिएगा एक बटे दो गुणा एक बटे चार है, तो पहले इस पोर्शन को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा एक बटे कितना आ जाएगा गाइज दो चौक आठ। ऐसे ही नीचे देखिएगा नीचे आठ माइनस यहाँ पर तीन भाग एक बटे चार है, तो तीन भाग एक बटे चार करेंगे तो ये पलट के चार यहाँ पर गुणा में आ जाएगा और प्लस का छः हो जाएगा। इसे थोड़ा और सॉल्व करेंगे देखिए गाइज, तो इन दोनों को जोड़ देंगे, दो दो चार हो गया माइनस एक बटे आठ हो गया, बटे में आठ माइनस तीन चौक बारह हो जाएगा, देखिए माइनस का बारह हो जाएगा और प्लस का गाइज छः हो जाएगा। इसे सॉल्व कर लेंगे हम, देखिएगा आठ हो जाएगा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आठ हो जाएगा और यहाँ पर देखिए आठ चौक बत्तीस और बत्तीस माइनस एक हो जाएगा, बटे में यहाँ पर देखिए प्लस प्लस वाले जुड़ जाएंगे, आठ और छः चौदह हो जाएंगे और यहाँ पर चौदह माइनस बारह हो जाएंगे। यहाँ पर देखिएगा आप बत्तीस में से एक जाएगा तो ये इकतीस बचेगा, तो ये इकतीस बटे आठ हो जाएगा और यहाँ पर देखिएगा चौदह में से बारह जाएंगे दो बचेंगे। तो देखिएगा गाइस इससे जब हम इस तरीके से पलटेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका देखिए इकतीस बटे आठ और ये दो पलट के आ जाएगा नीचे, तो आठ दूनी सोलह। तो गाइज ये जो आंसर आएगा इसका कितना आएगा इकतीस बटे सोलह। तो देखिएगा गाइज इस क्वेश्चन का जो आंसर मिला हमें इकतीस बटे सोलह मिला, जो कि इस क्वेश्चन के ऑप्शन डी में है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो कितना होगा, ऑप्शन डी इकतीस बटे सोलह।
अब देखते हैं गाइज हम नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है छः सही एक बटे दो प्लस अस्सी भाग चालीस माइनस तीस बटे सात का ब्रैकेट में है पाँच माइनस एक बटे तीन। तो यहाँ पर भी गाइज Bodmas का ही रूल्स लगेगा। यहाँ पर अगर आपको Bodmas नहीं आता है तो हमारी एक वीडियो है Bodmas वाली, वो देख लीजिएगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए गाइज इसे सॉल्व करते हैं हम। इसका छः दूनी बारह और एक तेरह, ये तेरह बटे दो हो जाएगा गाइज। और प्लस देखिए अस्सी भाग चालीस है तो यहाँ पर चालीस दूनी अस्सी, यहाँ दो आ जाएगा, माइनस तीस बटे सात का, यहाँ पर देखिए का आ गया है और पाँच बटे पाँच माइनस एक बटे तीन है, तीन LCM आ जाएगा, तो तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह में से एक जाएगा तो गाइज ये आ जाएगा चौदह बटे तीन। यहाँ पर देखिएगा गाइज फिर इसे सॉल्व करेंगे हम, इस तेरह बटे दो को अभी ऐसे ही लिखा रहने दीजिए, प्लस दो को ऐसे ही लिखा रहने दीजिए, माइनस तीस बटे सात गुणा हो जाएगा आपका चौदह बटे तीन। तो देखिए सात दूनी चौदह और तीन ढाई तीस, तो गाइस दस दूनी कितना हो जाएगा बीस, यानी तेरह बटे, देखिए गाइस तेरह बटे दो प्लस दो और माइनस दस दूनी बीस हो जाएगा यहाँ पर। अब गाइस देखिए लासा ले लीजिए आप, दो आ जाएगा यहाँ पर, तेरह ऐसे ही रहेगा, दो दूनी चार आ जाएगा और दो दूनी चार, माइनस का चालीस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तेरह चार सत्रह, सत्रह माइनस चालीस बटे दो हो जाएगा और चालीस में से सत्रह जाएंगे तो गाइज माइनस का बचेगा तेईस और बटे दो। तो गाइज इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो माइनस तेईस बटे दो आएगा, जो कि इस क्वेश्चन के ऑप्शन बी में है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी होगा माइनस तेईस बटे दो।
आपको ये वीडियो अच्छ-, हमारा अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के बीच में। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।